हेलो एवरिवन वेलकूम बेक तो स्कोरिंग साइन्स तो आज कि इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं प्राइमरी एंड सेकंडरी फॉरेस्ट के बारे में फॉरेस्ट क्या होता है यह हम प्रिविएस वीडियो में पढ़ चुके हैं आपने वीडियो नहीं देखी ह तो मैं आपको description में भी उसका link provide करवा दूंगी तो आज के इस video में हम लोग primary और secondary forest में difference समझेंगे तो चलिए start करते हैं primary forest को लेके तो देखें primary forest have been divided as naturally regenerated forest of native tree species where there are no clearly visible indication of human activities means की ऐसा forest जहां पे human का interface मानवी हस्तक्षे बिलकुल भी नहीं होता है और जो naturally grow कर रहा होता है और जो naturally regenerate कर रहा होता है means suppose जहां पे कोई plant है कोई plant dead हो जाते हैं या plant गिर जाता है गिरने के बाद वहाँ से उसके बाद खुद से regenerate हो जाता है like उसके stem या seeds उसके कहीं गिर जाते तो वहाँ से पेल आना start हो जाता है means की without human के interference से जो forest grow होता है उसी को बुलते है primary forest आई बाद समझ में जिसको human नहीं लगाते हैं और नहीं उसको काटते हैं का उसमें कोई भी contribution नहीं रहता है और simple सिलनाय में जो उसी को हम कह जाते हैं primary primary मतला primitive primitive नहीं पहले ठीक है देखी next है a forest largely undisturbed by human activities हाँ तो वही चीज़ है यानि कि human activity से disturbed नहीं होते है human interference means नहीं होता है या फिर आप कह सकते हो कि untouched forest that exist is in its original condition और जो अपने क्या होते है original condition यानि कि अपने pure form में होते हैं मैंसे आपको जो भी definition समझ में आ रही होगी तो आप वो लिख सकते हैं और उसी के बेस पे explain कर सकते हैं exams में तो देखिए next topic है full canopy and usually several layers of understory तो यहां पर क्या होता है canopy जो होती है वो full canopy होती है canopy means मानके चलो आपकी long branches और fully developed branches अच्छा कासा मोटा सा स्ट्राइम होता है woody stem होता है branches काफी woody होती है और पूरा फैले रहती है तो उसको बोल जाता है canopy और उसके नीचे several layers of understory next point है ground floor is generally clear of heavy vegetation because the full canopy allows very little light necessary for plant grow to penetrate ठीक है तो देखिए अभी मैं आपको इसको image के तुरू समझा दियों एक forest का picture है तो इसमें देखिए यहां पर आपको trees दिख रहे हैं कहीं कहीं पर दिख रहे हैं तो trees के नीचे आपको क्या दिख रही है क्या होती है sunlight की जुरूत होती है sunlight होगी तब ही तो क्या बनाएंगे photosynthesis की process करेंगे और अपना खाना बनाएंगे तो क्या होता है अब देखो इन पेडू के उपर इन पेडू की जो branches नहीं पहुंसती है बट फिर भी जहां-जहां sunlight पहुंसती है वहां-वहां moisture मिलता है और वहां-वहां क्या होता है कुछ plants grow कर जाने है जैसे आपको यह नीचे दिख रहे है ना नीचे यहां पर plants grow हुए है greenery आपको यह सारी नजर आ रही है तो यह क्या हो रहा है यहां से इन plants से छन के जो sunlight आई हुई है नीचे आई है उसी sunlight के सहारे यह छोटे-छोटे plants यहां पर grow कर रहे है आई बात रॉपर को ड्रीकल फोड़ेत इन में क्या हुते है और अलग लग टाइप के इसमें आपको क्या दिख आँगे प्रण चिर आने दि airline इसमें आपको डिख चाए हैं इस में पर उटक जाएंगे इंद buffing ख सब्राइंगे अरुने कोई पर हैं मेरे नग सभरिक ओनर ने यहां लिए वराइटी दिख जाएंगे उसमें और श्रब्स दिख जाएंगे हर्फ दिख जाएंगे तो यह मौश्चर मिलता है तो वो ब्रो कर जाते हैं तो यह सब चीजे डाइवर्सिटी बहुत होती है अब है Home to many rare species, threatened species and endangered species of plant and animal Primary forest एक टाइब से शेल्टर का काम कर रहे, यानि कि घर का काम कर रहे, होम समझ लो आप यहाँ पे है ना मतलब कि देखिए जो ऐसी स्पेसिस, यूमन का इंटेफेरेंस तो है नहीं यहाँ पे इनसानों से ही होता है, लािक हम लोग क्या करते है, शिकार अपने यूस के लिए हम लोग उनको मारते है हंटींग करते है, किलिंग, पोचिंग, इस नही parece ना तो कहां जाते हैं बचके जंगल हुन्मे रहते है औप ऐसे जंगल जहांपे especially humans का कई इंटेf LOOK होता है निया कि मतलब जो विलुप्त होने के कगार में हैं ऐसे प्लांट्स और ऐसे एनिमल भी आपको क्या हो जाते हैं यहां पे मिलते हैं कहां पे प्राइमरी टैप के फॉरेस्ट में आई बात समझ में नेक्स देखे फिर है और क्या वेनिफिट हैं इसके हमारे पास प्रोवाइड इकोसिस्टम सर्विसेस विच आउटकम मिलता है दूसरी बात इन्वामेंट जो होता है वह स्टैबिलिटी बनी रहती है इन्वारमेंट को डिस्टरफ करेंगी और जितना उसमें इंटरफेयर करेंगी उतना दिजास्टर यह सारी चीजों इनके क्या हो जाते हैं चांसे बढ़ जाते हैं यह जो क्या करता है इकोसिस्टम प्रोवाइट कर वाता है जैसे कि जो जो हमें इनके रॉव मैटेरियल से चाहिए होती है या फिर आप मान के चलो ऐसे जंगलों से हमें काफी जड़े बूटियां मेडिसिन्स स कर सकते हैं अपने नीडस पूरी भी कर सकते हैं देखे और इन सर्विसेस में क्या है इसमें दिखे vii re-generation, re-growth, फिर से produce, फिर से लगना, soil की fertility बनी रहती है, soil erosion के chances कम हो जाते हैं, paste control of insect vs insects, और अब variety है गहित अब तो and wild animal भी है, तो क्या हो जाएगा जो बीमारी paste के थू होती है, क्या होते हैं। जानि कि जो इन्सेक्स को आते हैं वो इनको खतम कर जाएंगे, storage of wide variety of genes और अच्छे खासे यहां पर varied variety में आपको genes, अलग-लग genes की spaces मिल जाएंगी अब देखें कितना forest है हमारे इंडिया में या world-based पे देखते हैं more than 34% of the world's forest are primary forest ठीक पूरे world में 34% something क्या है primary forest है अब भी या फिर आप कह सकते हैं the world has 1.11 billion hectare of primary forest बचे हुए हैं अभी भी ठीक है remaining these are also known as natural forest old growth forest ठीक है तो यह इन नामों से भी बोलते है natural growth sorry natural forest भी बोल सकते है primary forest को या फिर old growth पूछे आप से तभी भी आपको primary forest यही सब चीज़ें लिखनी है आई बात समझ में यह तो हमने पढ़ा प्राइमरी forest के बारे में अब हम बढ़ते हैं secondary forest secondary में क्या बताएं secondary forest is a forest area which has regrown after a timber harvest और clearing for agriculture यानि कि एक ऐसा प्राइमरी forest यहां पर क्या हो रहा है हम लोगों ने क्या किया पेड़ तो काट दिये क्यों क्योंकि हमें timber की जरूरत थी ठीके तो हमने पेड़ काटे और या फिर हमने क्या किया है agriculture के लिए कोई खेट खाली करवाया है या कोई area खाली किया है agriculture यानि कि अपनी खेटी करने के लिए अब हम वहां पर क्या कर रहे हैं फिर से वहां पर plantations कर रहे हैं फिर से हम वही environment दे रहे हैं वही environment create करने की कोशिश कर रहे हैं तो जिसको हम बोल देते हैं secondary forest और detail में समझत Trees remain to provide nutrients, structure and water retention after Natural Disturbances अब देखिए Natural Disturbance नचिरल डिस्टरबेंस मतलब की Natural Disaster प्राकतिक आपड़ें जो आजाती है जासे की Fire होता है Forest fire तो बहुत जादा देखने को मिलता है या इंसेक्र का जो इनफेस्टेशन होता है मतलब की Forest क्या होता है? में नैचरल डिजास्टर यानि की नैचरल डिस्टरबेंस होने के बाद जो फिर फिर से वह पहली वाली स्टेज माने की कोशिश कर रहे फिर से हम उस चीज को प्लांटेशन करके वही सब चीज़ा बनाना चाह रहे हैं जैसा पहले फॉरेस्ट था तो उस चीज को हम बोलेंग लोगों ने बहुत ज्यादा मात्रा में वहां से पेड़ काट लिये या फिर इंसेक्ट का कोई ऐसे हमला हो गया इंसक्त की वज़ेसे आपके जो सारी प्लांट से वह क्या होँए धिरे-धिरे डेड होते जा रहे हैं या कोई खेती खेती भी मैं भी आपकी इंसेक्ट का का तो इस वरसे भी क्या हня धीर धीर क्या होना लग कि खतम होनु में तो उस चीज उसको maintained करके करके और पहले जासा बनाई रखने के लिए और प्राकरतिक जो आप दाइं हैं उनसे बचने से लिग करने के लिए ये सब चीज़ें फिर से की जाती हैं यह तो हो गया सेकेंडरी फोरेस्ट आपके लिए वीडियो हेलफूर रही होगी अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगी तो प्रीज जाके सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए और हां शेयर तो आप करीदेंगे